आज जिस पर्सनालिटी की हम बात करेंगे ये हैं तो नॉन फिल्मी बैकग्राउंड से, लेकिन फिल्मों में आकर इन्होंने अपने एक्टिंग का लोहा मनवाया। यही कारण है कि बड़े-बड़े डायरेक्टर्स के साथ ये काम कर चुकी है, जैसे कि सुजीत सरकार, मधुर भंडारकर और Shyam Benegal. National award winning फिल्मों में भी काम कर चुकी है। इन्होंने इंडस्ट्री में 15 साल के करियर में तकरीबन 20 फिल्मों में काम किया, लेकिन आज ये गुमनामी की जिंदगी जी रही है। बात करेंगे एक्ट्रेस minissha lamba की। minissha lamba की लाइफ से जुड़ी वो बातें मैं आपको बताऊंगी जो आपने शायद ही सुनी होंगी। कब जर्नलिस्ट बनते बनते minissha lamba एक्ट्रेस बन गई, क्यों minissha lamba जिनकी आर्य बब्बर के साथ Affair की खबरें उड़ी थी वो राज बब्बर के घर की बहू नहीं बन पाई, और कैसे एक सर्जरी के कारण खराब हुआ करियर। minissha lamba एक जाट फैमिली से आती है। इनके फादर हॉस्पिटैलिटी बिजनेस में थे। यही कारण है कि इनकी अपब्रिंगिंग अलग-अलग शहरों में हुई, कुछ टाइम चेन्नई में, थोड़े टाइम श्रीनगर में और उसके बाद ज़्यादातर टाइम दिल्ली में। जिस वक्त वो चेन्नई में थी उस दौरान एक साउथ की फिल्म में उन्हें एज अ चाइल्ड आर्टिस्ट काम करने के लिए ऑफर भी आया था, लेकिन minissha lamba उस वक्त एक्टिंग नहीं करना चाहती थी, इसीलिए उन्होंने इस ऑफर को ठुकरा दिया। minissha lamba दिल्ली के मिरांडा हाउस से ग्रेजुएट है, वही कॉलेज जहां से बॉलीवुड की कई पर्सनालिटीज आती है, जैसे कि मल्लिका शेरावत, मौनी रॉय और स्वरा भास्कर। कॉलेज के बाद minissha lamba बनना तो जर्नलिस्ट चाहती थी, लेकिन इसी दौरान उनके कॉलेज में कई मॉडलिंग असाइनमेंट्स आया करते थे और minissha lamba पॉकेट मनी के लिए वो असाइनमेंट्स कर लिया करती थी। इस दौरान उन्होंने कई एड्स में काम किया, भले ही वो सनसिल्क का हो या हाजमोला, एयरटेल, सोनी। इसके अलावा फेमिना डब्ल्यू करके एक एड कैंपेन था, वो भी minissha lamba ने किया था। और एक बार सुजीत सरकार एक एड बना रहे थे कैडबरी के लिए और उस एड में minissha lamba ने एक छोटा सा सीन किया था और वहीं पे सुजीत सरकार ने मिनिषा को स्पॉट किया और ऑफर कर दी फिल्म yahaan. सुजीत सरकार जो अब तक एड फिल्मों में अपना नाम बना चुके थे, वो अब फिल्मों में डेब्यू करना चाहते थे, लेकिन वो जानते थे कि बॉलीवुड में नए डायरेक्टर्स के साथ कोई भी बड़ा एक्टर काम ही नहीं करेगा। यही कारण था कि सुजीत सरकार को minissha lamba जैसी नई एक्ट्रेस को अपनी फिल्म में लेना पड़ा। इस फिल्म में जिमी शेरगिल भी थे और इस फिल्म का गाना Naam Adaa Likhna, ये गाना बहुत पॉपुलर हुआ था। minissha lamba बहुत सादगी भरी एक्ट्रेस लगी, क्रिटिक्स की तारीफ मिली और बॉलीवुड ने उन्हें बहुत अच्छे से welcome किया।
इसके बाद minissha lamba हमें नजर आई Corporate फिल्म में। ये फिल्म मधुर भंडारकर बना रहे थे और इस फिल्म की लीड एक्ट्रेस थी बिपाशा बसु। Minissha lamba का इस फिल्म में किरदार छोटा था, लेकिन वो एक नोटेबल फिल्म मेकर के साथ ही काम करना चाहती थी। यही कारण था कि इस फिल्म में उनके पास लीड एक्ट्रेस का रोल नहीं, सपोर्टिंग एक्ट्रेस का रोल था, फिर भी उन्होंने इस फिल्म को साइन किया। इसके बाद minissha lamba नजर आई रॉकी anthony kaun hai, लेकिन ये दोनों ही फिल्में फ्लॉप हुई। Film honeymoon travels private limited में minissha lamba नजर तो आई, लेकिन इस मल्टी स्टार कास्ट फिल्म में minissha lamba को देखकर उनके फैंस काफी डिसअपॉइंट हुए थे, क्योंकि उनसे ज्यादा एक्सपेक्टेशन की जा रही थी। ऐसा माना जा रहा था कि लीड एक्ट्रेस के रोल में मिनिषा और भी दमदार परफॉर्मेंसेस करते नजर आएंगी। और मिनिषा ने अपने सभी फैंस की ये इच्छा पूरी की फिल्म Bachna Ae Haseeno से। ये फिल्म तो मल्टी स्टारर फिल्म थी, लेकिन एक बहुत बड़े बैनर की फिल्म थी, यशराज की फिल्म थी। ranbir kapoor का इस फिल्म के साथ नाम जुड़ा था और इस फिल्म में वो स्क्रीन शेयर कर रही थी बिपाशा बासु और दीपिका पादुकोण के साथ। minissha lamba के करियर की अब तक सबसे बेहतरीन फिल्म अगर कोई मानी जाती है तो वो फिल्म है Bachna Ae Haseeno. एक के बाद एक minissha lamba फिल्में तो कर रही थी, लेकिन बॉलीवुड जनरली एक्ट्रेसेस को इतना जल्दी एक्सेप्ट नहीं करता है। और अब तक minissha lamba ने जितनी भी फिल्में की थी उससे बॉलीवुड ने उन्हें गर्ल नेक्स्ट डोर कह के टाइपकास्ट कर दिया था। यही कारण था कि इंडस्ट्री में आए हुए तो दो तीन साल ही हुए थे, लेकिन अब एक जैसे रोल्स ही ऑफर हो रहे थे। और अब minissha lamba के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी हो गया था अपनी इमेज को ब्रेक करना। ऐसा वो नहीं चाहती थी, लेकिन इंडस्ट्री में जो माहौल आता है, जिस तरह के लोग फीडबैक देते हैं, उससे उनको प्रेशराइज फील होने लग गया और उन्होंने डिसाइड किया कि अब वो ग्लैमरस अवतार दिखाएंगी। उन्होंने इस ग्लैमरस अवतार के लिए ना सिर्फ खुद को बहुत ज़्यादा फिट बनाया, बल्कि उन्होंने अच्छा दिखने के लिए नोज जॉब करवाई, लिप जॉब करवाई और इम्प्लांट्स भी करवाए। और अपने इस पूरे चेंज अवतार के साथ minissha lamba bikini स्पॉट करते नजर आई अपनी अगली ही फिल्म kidnap में। ये फिल्म तो बॉक्स ऑफिस पर बॉम्ब साबित हुई, लेकिन minissha lamba को देखकर लोग भी शॉक्ड रह गए। लोगों का कहना था कि minissha lamba ने नोज जॉब तो करवाई, लेकिन ये ठीक से नहीं हुई है उनकी सर्जरी। कहा गया कि उनकी नोज को ठीक से फिक्स नहीं किया गया। हालांकि इसके बाद आगे जाकर फिर से minissha lamba ने अपने नाक की एक और सर्जरी भी करवाई थी। लेकिन अपने जिस करियर के लिए minissha lamba इतनी डेडिकेटेड थी कि उन्होंने अपनी नोज जॉब भी करवा दी, उस चीज़ से उन्हें कोई फ़ायदा ही नहीं मिला। इनफैक्ट लोगों ने कहना शुरू कर दिया कि मिनिषा तो पहले क्यूट लगती थी। kidnap के बाद minissha lamba कुछ और फिल्मों में भी नजर आई, जैसे कि सूर्या और Anamika, लेकिन ये फिल्में कब आई कब गई पता ही नहीं चला। और minissha lamba को अब कुछ खास फिल्में ऑफर ही नहीं हो रही थी। यही कारण था कि minissha lamba लोगों को प्रूव करना चाहती थी कि वो एक दमदार एक्ट्रेस है और वो एक्टिंग करना जानती है। यही कारण है कि तब minissha lamba ने पैरेलल सिनेमा की कुछ फिल्में की, जिसमें से एक थी वेल्डन अब्बा। इस फिल्म को बनाया था श्याम बेनेगल ने। सोशल इश्यूज पर यह फिल्म बनी थी और इस फिल्म को नेशनल अवार्ड भी मिला था। इसके बाद minissha lamba हमें नजर आई भेजा फ्राई 2 में। minissha lamba काम तो कर रही थी, लेकिन commercial cinema, lead actress, glamorous वाली फिल्में, ये सब उनसे बहुत दूर जा चुके थे। उन्हें इस तरह के कोई ऑफर्स ही नहीं आ रहे थे। और जब minissha lamba अपने करियर के एक टफ दौर से गुजर रही थी, तभी उनके लाइफ में भी काफ़ी ट्रेजेडीज हुई। ईयर 2011 में minissha lamba एक बार न्यूयॉर्क में ही अटक गई। जी हाँ, वहाँ पर बहुत बड़ा तूफान आ गया जिसके चलते सब कुछ बंद हो गया और minissha lamba एक हफ्ते तक न्यूयॉर्क में ही अटकी रही। इसके बाद वो कांस फिल्म फेस्टिवल में गई थी, अपनी फिल्म के लिए नहीं बल्कि वुडी एलन की फिल्म मिडनाइट इन पेरिस के प्रीमियर के लिए। जब वो कांस गई थी तब मिनिषा की काफ़ी न्यूज़ छपी थी, लेकिन जब कांस से रिटर्न आ रही थी तब तो minissha lamba ने काफ़ी हेडलाइंस बटोरी थी। एक्चुअली उन्हें एयरपोर्ट पर डिटेन कर लिया गया था। 16 घंटे तक minissha lamba को एयरपोर्ट पर रोका गया। उनके पास 50 लाख से भी ज़्यादा के डायमंड्स थे जिसके प्रॉपर पेपर्स उनके पास नहीं थे। यही कारण था कि अथॉरिटीज़ ने उनसे 16 घंटों तक पूछताछ की। ईयर 2011 में एक बहुत बड़े मिनिस्टर के बेटे, जी हाँ, चिराग पासवान बॉलीवुड में डेब्यू कर रहे थे और उनको डेब्यू करवाने के लिए एक फिल्म बनाई जा रही थी जिसमें कंगना रनौत फाइनल हो चुकी थी और इसमें एक रोल minissha lamba को भी ऑफर हुआ था। लेकिन तब minissha lamba ने इतना ज़्यादा प्राइस कोट किया कि उन्हें इस फिल्म से हटा दिया गया और कहा जा रहा था इस प्राइस में तो मनीषा कोइराला तक काम करने को तैयार थी। ये फिल्म थी मिले ना मिले हम, और तब minissha lamba के लिए ये कहा गया था कि ऑलरेडी minissha lamba जो कमर्शियल सिनेमा से कहीं गायब सी हो गई है और अब फ्लॉप पे फ्लॉप फिल्में देने के बावजूद इतना हाई प्राइस कोट कर रही है। ये कुछ फैक्टर्स थे जो minissha lamba के करियर के लिए बहुत ही हार्मफुल साबित हुए। Hum Tum Shabana, जोकर, gila ghaziabad, ये सब फिल्में minissha lamba ने तो की थी, लेकिन जिस तरह से ये फिल्में अननोटिस चली गई उसी तरह से minissha lamba भी अननोटिस चली गई। minissha lamba के करियर में फ्लॉप फिल्मों का सिलसिला ऐसा शुरू हुआ कि उसके बाद उन्हें कोई हिट फिल्म मिली ही नहीं। इसी दौरान उन्होंने दूसरी फिल्मों में भी ट्राई करने की कोशिश की। उन्हें साउथ की एक फिल्म जिसमें अर्जुन काम करने वाले थे, उनके अपोजिट कास्ट किया जा रहा था। ये फिल्म थी कॉन्ट्रैक्ट, लेकिन इस फिल्म से भी बाद में minissha lamba को रिप्लेस कर दिया गया। इसके बाद minissha lamba कुछ पंजाबी फिल्मों में भी नजर आई, लेकिन कुछ खास रिस्पॉन्स नहीं मिला। minissha lamba ने कहा जाता है कि अपने करियर को रिवाइव करने के लिए क्या कुछ नहीं किया।
जो गर्ल नेक्स्ट डोर इमेज थी उसको तोड़ने के लिए उन्होंने फिल्मों में बिकिनी पहनी। इनफैक्ट कई सारे मैगजीन कवर्स के लिए भी उन्होंने बिकनी वाले फोटोशूट्स करवाए, लेकिन इन सब चीज़ों का भी कोई फ़ायदा नहीं हुआ। और अपने करियर को आखिरी बार फिर से जिंदा करने के लिए minissha lamba ने एक लास्ट ट्राई किया ईयर 2014 में, जब वो गई टीवी के सबसे कंट्रोवर्शियल शो bigg boss में। इस शो के दौरान ही पता चला कि minissha lamba का आर्य बब्बर के साथ Affair था। आर्य बब्बर ने मिनिषा से रिलेटेड कई बातें इस शो के दौरान की थी, लेकिन शो से बाहर आते ही minissha lamba ने कहना शुरू कर दिया कि उनका आर्य बब्बर के साथ कभी भी कोई Affair नहीं था और ये सब बातें झूठी है। वेल, रिपोर्ट्स की माने तो आर्य बब्बर ने bigg boss में जाने से पहले मिनिषा को कॉल किया था और उन्हें कहा था कि हम शो में जाकर इस तरह का लव एंगल दिखाने की कोशिश करेंगे ताकि हम पॉपुलैरिटी बटोरे और घर में ज़्यादा टाइम रह पाए। पर इसमें कितनी सच्चाई है ये तो नहीं कहा जा सकता है, लेकिन इसी दौरान आर्य बब्बर और मिनिषा की पंजाबी फिल्म भी आई थी और शायद उस फिल्म को प्रमोट करने के लिए ही इन्होंने ये पब्लिसिटी स्टंट किया था। ये फिल्म थी हीर एंड हीरो। ईयर 2015 में minissha lamba ने सबको चौंका दिया जब अचानक से इंटरनेट पर उनकी शादी की फोटोज वायरल होने लग गई। जी हाँ, पिछले कुछ टाइम से minissha lamba मुंबई के जुहू स्थित एक नाइट क्लब ओनर रियान थाम को डेट कर रही थी। कुछ टाइम इन दोनों ने एक दूसरे को डेट किया और फाइनली 2015 में minissha lamba ने रियान के साथ शादी कर ली। पर मिनिषा की शादी के टाइम पूजा बेदी ने भी उन्हें कॉन्ग्रेट्स किया था और सब सोचने पर मजबूर हो गए कि पूजा बेदी का मिनिषा से क्या रिलेशन है। तो आपको बता दें कि रियान जो है वो पूजा बेदी के कजिन है। यही कारण है कि पूजा बेदी ने इनकी शादी पर मिनिषा को अपनी फैमिली में welcome किया था। शादी के बाद minissha lamba ने फिल्मों से दूरी बना ली। वो भूमि फिल्म में नजर तो आई, लेकिन वही साइड रोल्स करते हुए, और हर बार जब मिनिषा इस तरह के साइड रोल्स में दिखती है तो हमें डिसअपॉइंट ही होता है कि ये एक इंडस्ट्री की बेहतरीन एक्ट्रेस थी जो कि लीड एक्ट्रेस के रोल में नजर आनी चाहिए, ये अपने आप को इस लेवल तक क्यों लेकर आई है। करंट सिनेरियो की बात करें तो minissha lamba एक प्राइवेट लाइफ जीना ही पसंद करती है। बॉलीवुड से वो बिल्कुल दूर हो गई है। इंटरनेट वाला लव करके एक टीवी सीरीज उन्होंने किया था। साथ ही वो पोकर बहुत ज़्यादा खेलती है और कुछ टाइम पहले गोवा में एक पोकर टूर्नामेंट हुआ था जहां पर minissha lamba उस टूर्नामेंट का हिस्सा बनी थी। वहां पर क्रिस गेल भी थे और वहीं से मिनिषा और क्रिस गेल की पिक्चर्स काफ़ी वायरल हुई थी। minissha lamba बॉलीवुड की उन चंद एक्ट्रेसेस में से हैं जो बॉलीवुड में आई एक अच्छी फिल्म के साथ, लेकिन धीरे-धीरे उनकी परफॉर्मेंस कम होती रही और वो बॉलीवुड से बाहर हो गई, जैसे कि अमृता राव, एशा देओल और श्रुति हसन। फिर कहते हैं कि बॉलीवुड में खूबसूरती और एक्टिंग के साथ-साथ आपको स्ट्रॉन्ग नेटवर्क भी आना चाहिए, साथ ही पॉलिटिक्स और कंपटीशन फाइट करना भी आना चाहिए। यही कुछ कमियां थी शायद minissha lamba की, इसीलिए वो इंडस्ट्री में ज़्यादा टाइम तक नहीं टिक पाई और उनका खूबसूरत चेहरा इस खूबसूरत चेहरों के मेले में कहीं खोसा गया।
आपको क्या लगता है Minissha Lamba से ऐसी क्या गलती हो गई कि बॉलीवुड में कम ही टाइम रहने के बाद वो यहाँ से गायब हो गई? गर्ल नेक्स्ट डोर इमेज नहीं तोड़ पाना, गलत सर्जरीज करवाना, किसी को स्टार के साथ रिलेशन नहीं होना, कोई गॉडफादर नहीं होना, इंडस्ट्री में कॉन्टैक्ट्स नहीं होना, या फिर बहुत जल्दी अपने करियर को गिव अप कर देना। bigg boss के जस्ट बाद उन्होंने शादी कर ली थी, थोड़ा टाइम इंतजार करती, क्या पता एक बार फिर से उनका करियर रिवाइव हो जाता। कमेंट सेक्शन में ज़रूर शेयर करें कब की और कैसे मैं। अभी के लिए बस इतना ही, फिर मिलेंगे बॉलीवुड के एक और एक्टर की लाइफ और करियर एनालिसिस के साथ। लाइक करें हमारा फेसबुक पेज Bollywood Thikana, फॉलो करें हमें इंस्टा पे और सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल Bollywood Thikana.